हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों जो आप लोगों के 746 पदों के लिए फॉर्म आए हैं, कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर, इसी के साथ साथ कनिष्ठ सहायक सह डाटा एण्ट्री ऑपरेटर, कनिष्ठ सहायक सह कंप्यूटर डाटा एण्ट्री ऑपरेटर के साथ साथ ही दोस्तों कर संग्रहकर्ता यानी कि Tax Collector और Ameen के पद, Survey lekhpal के पद, Record Keeper, Peshkaar, Telephone Operator आदि जो 746 पदों पर वैकेंसी आई है उसके Previous Year Question Paper के बारे में। यानी कि दोस्तों कनिष्ठ सहायक या डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो प्रीवियसली पेपर हुआ था 28 अक्टूबर 2018 को, उसके Solved Paper के बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे। इससे आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा दोस्तों कि कैसा आएगा आप लोगों का आने वाला पेपर। जो 746 पदों पर वैकेंसी है उसका भी पैटर्न दोस्तों इसी पैटर्न के अनुसार रहेगा। 40 मार्क्स की उत्तराखंड, 20 नंबर की हिंदी, 10 नंबर की रीजनिंग और बाकी 30 मार्क्स में जीके, करंट अफेयर्स और थोड़े बहुत कंप्यूटर के क्वेश्चन। ठीक है, तो इस पेपर के आधार पर आप निश्चित ही दोस्तों ये अनुमान लगा सकते हैं कि कैसा आप लोगों का पेपर आएगा। देखिए इतने पोस्ट के लिए वो पेपर हुआ था 28 अक्टूबर 2018, UKSSSC का पेपर है दोस्तों ये, जो कि उस टाइम पे कनिष्ठ सहायक कंप्यूटर ऑपरेटर, वैयक्तिक सहायक आशुलिपि, डाटा एंट्री, एंट्री ऑपरेटर, सहायक भंडारपाल, बिक्रीकर्ता, वाहन चालक, प्रवर्तक, संग्रह Ameen, स्टोर कीपर आदि पदों के लिए आया था। इस बार भी इसमें से आधे पद दोस्तों कॉमन है और पेपर का पैटर्न आपका सेम रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेट डी हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ भी चैनल को शेयर जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें सभी के साथ, ताकि सभी को पता चल पाए कि कैसा आएगा आप लोगों का पेपर 746 पदों हेतु। एक आप यहाँ से अनुमान लगा सकते हैं और इसी के अकॉर्डिंगली अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो पहला हमारा प्रश्न था दोस्तों कि असूर्य पश्या शब्द का अर्थ है। तो असूर्य पश्या शब्द का अर्थ है दोस्तों क्या, जिसका सूर्य भी स्पर्श ना कर सके, यानी कि जिसको सूर्य भी स्पर्श ना कर सके उसे कहा जाता है क्या, असूर्य पश्या। लेकिन दोस्तों आप लोगों को बता देता हूं मैं कि जब रिवाइज्ड आंसर की आई UKSSSC की, तो UKSSSC ने यह प्रश्न डिलीट कर दिया था। क्या कर दिया था, डिलीट कर दिया था UKSSSC ने यह प्रश्न। लेकिन फर्स्ट आंसर की में उसने असूर्य पश्या शब्द का अर्थ क्या दिया था, जिसका सूर्य भी जिसको सूर्य भी स्पर्श न कर सके। दूसरा हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदैव एक वचन के लिए प्रयुक्त होता है। तो इसमें से दोस्तों जो जनता शब्द है वह सदैव एक वचन के लिए प्रयुक्त होता है। ठीक है, अब बात आती है एक वचन और बहुवचन क्या होते हैं दोस्तों। एक वचन जिससे हमें कि एक व्यक्ति का बोध होता है, यानी कि ओनली एक चीज का बोध होता है, और बहुवचन जिससे हमें बहुत सारी चीजों का बोध होता है। जैसे कि आंख है दोस्तों, आंख हमारा एक एक वचन है, लेकिन वही हम आंखें कह देंगे तो वो हमारा बहुवचन हो जाएगा। ठीक है, तो एक वचन में जैसे कुछ एक्सेप्शन होते हैं दोस्तों, जैसे कि बारिश हो गया, पानी हो गया, जनता हो गया, आकाश हो गया, दूध, दही, घी, ये हमेशा एक वचन में आते हैं। ठीक है, तो कौन सा सदैव एक वचन में प्रयुक्त होता है, तो जनता सदैव एक वचन में प्रयुक्त होता है। तीसरा प्रश्न है कि बुराइयों से सदैव दूर रहिए, इस वाक्य में रेखांकित शब्द में क्या संज्ञा है, यानी कि बुराइयों दोस्तों इसमें रेखांकित शब्द है, इसमें कौन सी संज्ञा है यह पूछा गया है। तो इसमें सीधे दोस्तों आपकी कौन सी, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, अब जातिवाचक संज्ञा क्या होती है दोस्तों? किसी भी शब्द से अगर हमें किसी प्राणी वस्तु की समस्त जाति का बोध होता है तो उसे हम कहते हैं क्या? जातिवाचक संज्ञा। तो यहाँ पर बुराई दोस्तों, बुराई से सदैव दूर रहना चाहिए। यहाँ पर बुराई की क्या हो रहा है, पूरी जाति का डिस्कशन हो रहा है, तो इसी कारण क्या है, बुराइयों से सदैव दूर रहना चाहिए, जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। ऐसे दोस्तों जैसे मनुष्य है, मनुष्य भी क्या है, जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि मनुष्य जाति का बोध हो रहा है। वृक्ष जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि वृक्ष की जाति का बोध हो रहा है। फूल भी एक जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें भाववाचक, भाववाचक में क्या होता है, जैसे कि बुढ़ापा, मिठास, मोटापा। द्रव्यवाचक में पानी, तेल, घी, दाल वगैरह वगैरह। समूहवाचक में कक्षा, सेना, पुलिस। तो आप देख सकते हैं कि जातिवाचक संज्ञा का ही ये ऑप्शन बन रहा है। अगला प्रश्न है चौथा कि आवाहन का विलोम शब्द क्या होगा, ठीक है। तो आवाहन का विलोम शब्द होगा क्या दोस्तों? विसर्जन। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला पांचवा प्रश्न है कि अधोगति में क्या उपसर्ग है? तो उपसर्ग दोस्तों जो आगे लगते हैं और प्रत्यय जो बाद में लगता है। तो उपसर्ग पूछा गया तो अधोगति में हो जाएगा क्या? अधः उपसर्ग, अधः प्लस गति अधोगति बनता है, तो अधः इसमें क्या हो जाएगा? उपसर्ग हो जाएगा। अगला हमारा छठा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से शैलेश मटियानी की रचना कौन सी नहीं है, ठीक है। तो आकाश कितना अनंत है, स्पर्शगंधा और बावन नदियों का संगम, ये तीनों दोस्तों शैलेश मटियानी की रचना है, लेकिन इसमें से कौन सी रचना नहीं है पूछा गया, तो एक सड़क सड़क सत्तावन गलियां, ठीक है, एक सड़क सत्तावन गलियां, ये शैलेश मटियानी जी की रचना नहीं है। अगला सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो इसमें से तद्भव शब्द है दोस्तों आपका क्या? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि काज, ठीक है। और काज का तत्सम क्या होता है? कार्य, ठीक है। आप तत्सम तद्भव आप सभी लोगों को बताऊंगे, तत्सम यानी कि जो संस्कृत के समान होते हैं और तद्भव यानी कि जो जनरेशन गैप के कारण जो हमारे शब्द चेंज होते होते अभी हम उसको हिंदी में प्रयोग करते हैं, वो हमारे तद्भव शब्द है, ठीक है। जैसे कि कार्य क्या है? तत्सम शब्द है, तो हम आजकल कार्य की जगह पे काज कहते हैं, ठीक है। ऐसे ही समुद्र क्या है दोस्तों? तत्सम शब्द ही है। शांति भी तत्सम शब्द है और ताप भी तत्सम शब्द है। यहाँ पर आपसे तद्भव पूछा है तो काज इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी युक्त शब्द कौन सा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें दोस्तों सही है, तरुच्छाया। क्या? तरुच्छाया। तो आपको ऐसे क्वेश्चन, वर्तनी वाला क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में आता है दोस्तों, और यही पैटर्न रहता है Uksssc का सभी एग्जाम्स में, और इसी प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे 746 पद हेतु भी। तो अभी से आप इस प्रकार से तैयारी करना शुरू कर दीजिए और डिटेल्स में पढ़ना भी शुरू कर दीजिए। अगला हमारा नौवां प्रश्न है कि कारतूस किस भाषा का शब्द है, ठीक है। तो कारतूस दोस्तों विदेशी भाषा का शब्द है और विदेशी भाषा में भी फ्रांसीसी भाषा का एक शब्द है क्या? कारतूस, ठीक है। वैसे अरबी, फ्रांसीसी, पुर्तगाली, अंग्रेजी, तुर्की, ये सभी क्या है? विदेशी शब्द हैं, ठीक है। यानी कि इसे हम आगत शब्द भी बोलते हैं जो कि बाहर से आए हुए हैं, या विदेशी शब्द भी बोलते हैं, ठीक है। और कारतूस किस भाषा का शब्द है? इसमें से फ्रांसीसी भाषा का शब्द है। अगला दसवां प्रश्न है कि हम बड़ों का आदर करते हैं, यह किस प्रकार का वाक्य है, ठीक है। तो हम बड़ों का आदर करते हैं, यह दोस्तों निश्चयार्थ, निश्चयार्थक वाक्य है, ठीक है। निश्चय, जैसे कि हम बड़ों का आदर करते हैं, ये हमारा निश्चय है, ठीक है। तो आप यहाँ से डायरेक्टली पता कर सकते हैं। बाकी अगर आपने वाक्य पढ़े होंगे तो आप आसानी से इसे समझ पाएंगे। ग्यारहवां प्रश्न है कि माला फेरत जग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डारी के मन का मन का फेर, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो इसमें दोस्तों आप समझ सकते हैं सीधे शब्दालंकार, यानी कि शब्द की वजह से काव्य की सुंदरता बज रही है, बन रही है, तो कौन सा है शब्दालंकार। आप कैसे शब्दालंकार में कौन सा है दोस्तों? तो इसमें होगा आपका यमक अलंकार। क्यों? क्योंकि देखिए यमक अलंकार में क्या होता है कि एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति होती है। अगर आप यहाँ पर मन का देखेंगे तो मन का मन का यहाँ पर तीन बार प्रयोग हुआ है, मन का डारी, मन का फेर, मन का फेर, ठीक है। तो यहाँ पे मन का शब्द का प्रयोग क्या हुआ है, तीन बार हुआ है, तो इसी कारण ये क्या हो जाएगा हमारा यमक अलंकार हो जाएगा, ठीक है। एक बार में यमता जो मन का है उसका मतलब होगा माला की मोती, और दूसरी बार में होगा क्या मन की भावना, ठीक है। तो माला फेरत जग गया, जग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डारी के मन का मन का फेर, यानी कि माला को फेरते हुए, माला फेरते हुए, माला माला के मोतियों को फेरते हुए मन का फेर जाएगा, ऐसा लोग सोचते हैं, लेकिन मन की भावना अगर जैसी होगी तो कहाँ से मन का फेर जाएगा, इस टाइप से इसका कुछ अभिप्राय हो गया। अगला हमारा बारहवां प्रश्न है कि सेना का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा है दोस्तों? तो सेना का पर्यायवाची इसमें से होगा दोस्तों क्या, कटक। ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेरहवां कि महादेवी वर्मा की रचनाओं के प्रकाशन का सही क्रम क्या है? तो ऐसे प्रश्न दोस्तों ये दूसरी बार पूछ रहा है आयोग, एक बार उसने पूछा था शैलेश मटियानी जी की रचनाओं का क्रम, और अभी दोबारा पूछ लिया गया क्या महादेवी वर्मा की रचनाओं का क्रम या प्रकाशन का सही क्रम। तो आपको यह भी आप याद रखना है, ईयर भी याद करते हुए चलना है कि कौन सी रचना किस सन में की गई थी, जो हमारे व्यक्तित्व दिए हैं UKSSSC ने उनके द्वारा। तो निहार, रश्मि, नीरजा और सांध्य गीत, ये क्या है उनकी रचनाओं का सही क्रम है। सबसे पहले निहार की, फिर रश्मि की, फिर नीरजा की और फिर सांध्य गीत की। चौदह प्रश्न है कि द्रौपदी का चीर हरण होना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो द्रौपदी का चीर हरण होना, तो आपको बताइए साड़ी है कि नारी है कि नारी है कि साड़ी है कि नारी में ही साड़ी है। आप साड़ी इतनी लंबी थी कि खींचते खींचते थक गए लेकिन साड़ी खत्म नहीं हो रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ, अत्यधिक विस्तृत होना। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला पंद्रहवां प्रश्न है कि अनुस्वार को क्या कहते हैं, ठीक है। तो अनुस्वार को दोस्तों क्या कहते हैं, आयोगवाह, ठीक है। आयोगवाह क्या होते हैं, मेनली हमारे अंक और अह, यानी कि अनुस्वार और विसर्ग दोनों आयोगवाह के अंतर्गत आते हैं। अंक होता है हमारा क्या अनुस्वार, और अह होता है हमारा क्या विसर्ग। तो आयोगवाह कौन, अनुस्वार को क्या कहते हैं इसमें से हम आयोगवाह कहते हैं, ठीक है। और आयोगवाह दोस्तों ना तो वैसे स्वर होते हैं ना ही व्यंजन होते हैं, ठीक है। यह स्वरों और व्यंजनों के बीच की एक कड़ी होती है, इसी कारण इन्हें स्वरों में ही काउंट किया जाता है, लेकिन ये प्रॉपर्टी किसी की जैसी नहीं रखते हैं। अगला प्रश्न देखिए सोलह दिया गया है कि निम्न में से कौन से उत्क्षिप्त व्यंजन है, ठीक है। उत्क्षिप्त व्यंजन या द्विगुण व्यंजन इसे कहा जाता है क्या, ड और ढ। ड और ढ के नीचे जब आप बिंदु लगा देंगे, ड और ढ के नीचे जब आप बिंदु लगा देंगे तो ये हमारे उत्क्षिप्त व्यंजन या फिर द्विगुण व्यंजन कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सत्रहवां प्रश्न है कि वर्ण व का उच्चारण स्थान कहां से होता है, ठीक है। तो वर्ण व जो है दोस्तों वो दंतोष्ठ्य है। आप व बोलिए, व व, तो आप लोगों का क्या हो रहा है, देखिए सबसे पहले आपकी जीभ दांत में टच हो रही है तो दंत, उसके बाद व बोल ले तो आपकी, आपका मुंह, आपके जो होंठ है वो भी बंद हो रहे हैं, तो ये क्या है दंतोष्ठ्य है। व व, देखिए व, आप अगर आप जीभ पकड़ लेंगे तो आप वह बोल ही नहीं पाएंगे, या जीभ को अगर सेंटर में रखेंगे तो वह नहीं, वो नहीं बोल पाएंगे जब तक आपकी जीभ नीचे नहीं जाएगी। तो वह का उच्चारण स्थान क्या है, दंत ओष्ठ्य है। अगला प्रश्न है अठारहवां कि मगही किस उपभाषा की बोली है? तो मगही दोस्तों बिहारी हिंदी की बोली है, ठीक है। अगर आप बिहारी की बात करें तो तीन भाषाएं हैं क्या, एम एम बी, मगही, मैथिली और भोजपुरी, ये तीनों क्या है दोस्तों बिहारी भाषा की उपबोलियां हैं। तो मगही किस उपभाषा की बोली है, तो बिहारी की। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उन्नीसवां कि निम्न विकल्पों में से करण कारक का उदाहरण कौन सा है, ठीक है। तो करण कारक आपको बताइए, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, करण से के द्वारा, तो इसमें से करण कारक पूछा गया है तो क्या होगा, बड़ई लकड़ी से मेज बनाता है, ठीक है। बड़ई क्या करता है, लकड़ी से मेज बनाता है या लकड़ी के माध्यम से मेज बनाता है। तो आप यहाँ पे क्या है, करण कारक, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, ठीक है।
बाकी आपने कारक पढ़े होंगे संज्ञा सर्वनाम के, जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसके संबंध का बोध होता है उसे हम कहते हैं कारक, ठीक है। जैसे कि कर्ता ने कर्म को, करण से के द्वारा, अपादान से, अधिकरण में पर, संबंध का के की, हे अरे, इस टाइप से संबोधन, हे अरे, इस टाइप से, ठीक है। अगला प्रश्न है बीसवां कि उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा, ठीक है। तो उच्चारण का संधि विच्छेद होगा दोस्तों उत प्लस चारण, ठीक है, उत प्लस चारण, ठीक है। और कौन सी संधि हो जाएगी यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगी दोस्तों क्या, व्यंजन संधि। कौन सी संधि हो जाएगी, व्यंजन संधि हो जाएगी, ठीक है, उत प्लस चारण, ठीक है, यानी कि उच्चारण, उच्चारण हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा इक्कीसवां कि ब्रेक इवन बिंदु क्या है, ठीक है, यानी कि ब्रेक इवन बिंदु है क्या है दोस्तों, वह स्थिति जब फर्म को न तो लाभ होता है नहीं हानि होता है, यानी कि इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया आपसे क्या ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है, तो यह वह स्थिति होती है जब फर्म को न तो लाभ होता है और नहीं हानि होती है। बाईसवां प्रश्न है कि टिहरी के परमार राजवंश के पचपनवें राजा कौन थे दोस्तों, तो परमार राजवंश के पचपनवें राजा आपसे पूछा गया कौन थे, सुदर्शन शाह जी थे, ठीक है, सुदर्शन शाह जी परमार राजवंश के पचपनवें राजा थे, ठीक है। प्रद्युम्न शाह थे चौवनवें राजा, बलभद्र शाह थे तैंतालीसवें राजा और महिपति शाह थे I think सैंतालीसवें राजा, महिपति शाह सैंतालीसवें थे, ठीक है। तो आपको सुदर्शन शाह कौन से थे, पचपनवें राजा थे, ठीक है। और उत्तराखंड का अंतिम राजा किसे कहा जाता है दोस्तों, वह प्रद्युम्न शाह को कहा जाता है, क्योंकि कुमाऊं और गढ़वाल दोनों पर इन्होंने शासन किया था, इसी कारण इन्हें उत्तराखंड का अंतिम राजा कहा जाता है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों तेईसवां, इसमें आपको प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति आएगी ये बताना है, ठीक है। तो अगर आप इसमें रीजनिंग का क्वेश्चन है तो ऑटोमेटिकली आप ई एन इसको आप इस टाइप से चेंज करके तो इसका राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, ठीक है। अगर आप इसकी संरचना को बनाएंगे तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौबीसवां कि पंडित गोविंद वल्लभ पंत का जन्म कहाँ का, का जन्म कब हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, पंडित गोविंद वल्लभ पंत जी का जन्म हुआ था दस सितंबर, दस सितंबर अठारह सौ सतासी को, दस सितंबर अठारह सौ सतासी को अल्मोड़ा के खूंट ग्राम में दोस्तों पंडित गोविंद वल्लभ पंत जी का जन्म हुआ था। इन्हें हिमालय पुत्र और महाराष्ट्र कहकर भी संबोधित किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा पच्चीसवां दोस्तों कि डीएनएस का पूरा नाम क्या है, ठीक है। तो डीएनएस का पूरा नाम है क्या, डोमेन नेम सिस्टम, क्या, डोमेन नेम सिस्टम, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपने उत्तराखंड की तैयारी करनी है तो आप हमारे यूट्यूब की प्लेलिस्ट पर जा सकते हैं, जहां पर मेरे द्वारा काफी वीडियोज बनाई गई है, वन लाइनर डिटेल्स में उत्तराखंड की हिस्ट्री डिटेल्स में कराई गई है, वन लाइनर बनाए गए हैं और इसी के साथ साथ में मैराथन क्लासेज बनाई गई है और जो भी इंपॉर्टेंट रहती है वीडियो, जो जो भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है वह बनाए गए हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ हमारा उत्तराखंड का दोस्तों ऑनलाइन कोर्स भी चलता है, ठीक है। ऑनलाइन कोर्स में क्या है कि आपका छह से सात महीने का दोस्तों एक कोर्स रहेगा पूरा और इसमें डेली शेड्यूल पर आपको वीडियोस दी जाती है, ठीक है। तो अगर आप ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो तब भी जुड़ सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी हमारे हमसे जुड़ सकते हैं। और ऑनलाइन कोर्स की फीस आपकी रहेगी दोस्तों पच्चीस सौ रुपये। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो सही है, नहीं जुड़ना चाहते हैं दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है। इस पच्चीस सौ रुपये में आपको हम देंगे वीडियोज उत्तराखंड की प्रॉपरली छः से सात महीने का कोर्स होगा, डेली आपको वीडियोज मिलेंगी, साथ ही साथ थर्टी प्रैक्टिस सेट और साथ में टू थाउजेंड वन लाइनर इंपॉर्टेंट प्रश्नोत्तरी, ठीक है। और इसी के साथ साथ यूट्यूब की वीडियोज तो आप जरूर देख लीजिएगा। छब्बीसवां प्रश्न है कि कटेहर के हिंदू राजा खड़क सिंह का मेहताओं के देश कुमाऊं में भागने का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है या किस ग्रंथ में आया है? तो यह है दोस्तों तारीख मुबारक शाही ग्रंथ में कटेहर के हिंदू राजा खड़क सिंह का मेहताओं के देश कुमाऊं में भागने का उल्लेख आया है। किसमें? तारीख मुबारक शाही में। तो देख सकते हैं आप दोस्तों उत्तराखंड के क्वेश्चन काफी हार्ड पूछे जाते हैं और उत्तराखंड पढ़ना काफी जरूरी है। उत्तराखंड और हिंदी मेन है। अगला सत्ताईसवां प्रश्न है दोस्तों हमेल। हमेल को ही कहीं कहीं चवन्नी माला भी कहते हैं। तो हमेल क्या है पूछा गया है, तो ये दोस्तों सिक्कों की बनी माला है जो कि गले में पहनी जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला अट्ठाईसवां प्रश्न है कि झाली माली देवी की पूजा पद्धति की पांडुलिपि का पता किसने लगाया था? तो झाली माली देवी की पूजा पद्धति की पांडुलिपि का पता लगाया था यशवंत सिंह कटोच ने, ठीक है। और ये झाली माली देवी मंदिर कहाँ स्थित है दोस्तों? यह बागेश्वर में भी स्थित है और चंपावत में भी स्थित है, ठीक है, चंपावत में। और इसकी पांडुलिपि का पता किसने लगाया था? यशवंत सिंह कटोच ने लगाया था। अगला प्रश्न है अंतरिक्ष यान जूनो का संबंध किस ग्रह से है, ठीक है। तो अंतरिक्ष यान जूनो का संबंध दोस्तों बृहस्पति ग्रह से है, ठीक है। नासा के द्वारा दोस्तों चार अगस्त दो हज़ार ग्यारह को, चार अगस्त दो हज़ार ग्यारह को नासा के द्वारा आ, आ, ये जूनो नाम का एक अंतरिक्ष यान भेजा गया था कहाँ पे? बृहस्पति को, ठीक है, जो कि अप्रोक्सीमेटली जुलाई 2016 में बृहस्पति पर पहुंचा था। तो इसी कारण ये प्रश्न पूछा गया था जूनो का संबंध किससे है? यह बृहस्पति ग्रह से है, ठीक है। और ये अंतरिक्ष यान था, नासा के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था कब? चार अगस्त 2011 को। और पहुंचा कब था ये बृहस्पति पे? अगस्त सॉरी जुलाई 2016 को, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों तीसवां कि वैदिक कालीन उत्तराखंड में किस जन का शासन था, ठीक है। तो वैदिक कालीन उत्तराखंड में दोस्तों त्रित्सु जन का शासन था, ठीक है। ये भी प्रागैतिहासिक उत्तराखंड के क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि मेसोपोटामिया में के मेसोपोटामिया के हथियार बने थे, किसके बने थे मेसोपोटामिया के अधिकार हथियार दोस्तों? तो कांसे के बने थे, ठीक है। मेसोपोटामिया की सभ्यता आप लोगों ने जरूर पढ़ी होगी। और मेसोपोटिया पोटामिया किसका प्राचीन नाम था, ठीक है। तो ये वर्तमान में जब इसे जानते हैं दोस्तों इराक नाम से, ठीक है। इराक के प्राचीन नाम के रूप में ही मेसोपोटामिया को जाना जाता है। और मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में आप सभी लोगों ने पढ़ा ही होगा। और मेसोपोटामिया दोस्तों दो नदियों के बीच के क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है, जो कि दजला व फरात नदियों के मध्य का क्षेत्र है, क्या मेसोपोटामिया। अगला हमारा प्रश्न है बत्तीसवां की नेपाल और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच युद्ध कब हुआ था? तो इजी क्वेश्चन है दोस्तों, अठारह सौ चौदह में आप लोगों ने पढ़ा होगा नालापानी का युद्ध, खलंगा का युद्ध कब हुआ था? अठारह सौ चौदह में, शायद पच्चीस से तीस अक्टूबर अठारह सौ चौदह को खलंगा का युद्ध हुआ था बलभद्र थापा और जिलेप्सी के बीच में, ठीक है। उसके बाद शायद इकतीस अक्टूबर को उनकी मृत्यु हो गई थी, ऐसा ही कुछ था, ठीक है। तो अठारह सौ चौदह में ये युद्ध हुआ था नेपाल और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में, ठीक है। नालापानी या खलंगा का युद्ध देहरादून में, खलंगा स्मारक भी अभी वहीं पर स्थित है। अगला प्रश्न है तैंतीसवां कि लोकतक झील किस राज्य में स्थित है? तो लोकतक झील दोस्तों मणिपुर में स्थित है, ठीक है। इसे कहीं कहीं आप लोकटक झील भी देखेंगे। और दोस्तों भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील के रूप में भी लोकतक झील जो भी बड़ी मणिपुर में ही स्थित है उसे ही जाना जाता है। तो ताजे पानी की झील या मीठे पानी की झील लोकतक मणिपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है हमारा चौंतीसवां कि किसने कहा नीति निर्देशक सिद्धांत उद्देश्य और आकांक्षाओं का घोषणा मात्र है? तो किसने कहा था दोस्तों? केसी वियर। केसी वियर साहब ने कहा था कि नीति निर्देशक सिद्धांत उद्देश्य और आकांक्षाओं का घोषणा मात्र है। अगर नीति निर्देशक तत्वों की बात करें दोस्तों तो संविधान के अगर हम बात करें भाग चार में नीति निषेध तत्वों के बारे में बताया गया है और इसके अकॉर्डिंग आर्टिकल छत्तीस से लेकर आर्टिकल इक्यावन तक के आर्टिकल आते हैं, ठीक है। छत्तीस से इक्यावन तक नीति निषेध तत्वों के बारे में बताया गया है। अगला हमारा प्रश्न है पैंतीसवां कि उजली या अंधेरी होली का संबंध किससे है? तो थारू जनजाति से संबंधित है दोस्तों, क्या उजली या फिर अंधेरी होली। अगला प्रश्न है छत्तीसवां कि कृषि मंत्रालय के अनुसार 2017-18 में भारत का कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना था? तो ये था दो सौ सतहत्तर दशमलव चार नौ मिलियन टन दोस्तों, 2017-18 के अनुसार भारत का कुल खाद्यान्न उत्पादन था। ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था उस टाइम पे। अगला प्रश्न सैंतीसवां क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्तमान उत्तराखंड या उत्तरांचल में नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? दोस्तों ये क्वेश्चन आयोग के द्वारा डिलीट कर दिया गया था, लेकिन जो फर्स्ट आंसर की थी उसमें इसका आंसर दिया गया था आठ जुलाई दो हज़ार एक, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इन्होंने नई औद्योगिक नीति पूछा गया, तो नई औद्योगिक नीति का जो आपका राइट आंसर होना चाहिए था इसमें वो होना चाहिए था दो हज़ार तीन, ठीक है। दो हज़ार तीन में नई औद्योगिक नीति आई थी, इसी कारण यह प्रश्न गलत हो गया था, ठीक है। तो नई औद्योगिक नीति आई थी आई थिंक छब्बीस मार्च दो हज़ार तीन, एक बार आप डेट क्रॉस चेक कर लीजिएगा, मार्च दो हज़ार तीन तो सही है, ठीक है। तो नई औद्योगिक नीति आई थी छब्बीस मार्च दो हज़ार तीन को। तो आठ जुलाई दो हज़ार एक को क्या आया था, ये आई थी पुरानी औद्योगिक नीति, पुरानी औद्योगिक नीति। वैसे आयोग ने क्वेश्चन डिलीट कर दिया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्यारह बजे घंटे तथा मिनट की सुइयों के बीच का कोण कितना होगा? देखिए ग्यारह बजाने आपको एक ग्यारह ये, ठीक है, आपको पता ही है ये नाइन्टी डिग्री का कोण बनता है। तो जब दस में सुई पर पहुंचेगी तीस डिग्री का, फिर दस से ग्यारह में पहुंचेगी, फिर थर्टी डिग्री का साठ डिग्री, फिर ग्यारह से बारह के बीच में कितने का कोण बनेगा, यहाँ पे भी थर्टी डिग्री का कोण बनेगा। तो डायरेक्टली आप थर्टी डिग्री निकाल सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली इसके फॉर्मूला से भी निकाल सकते हैं, thirty into hour minus eleven by two into H, इस टाइप से कुछ फॉर्मूला है, ठीक है, उससे आप निकाल सकते हैं। अगला हमारा उनतालीसवां प्रश्न है कि चौथा खलीफा जिसकी हत्या कुफा के मस्जिद में हुई थी वह है कौन था दोस्तों? अली था चौथा खलीफा जिसकी हत्या कुफरा के मस्जिद में हुई थी। तो देख सकते हैं दोस्तों आप कितना डिटेल क्वेश्चन पूछता है uksssc, तो इसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है, हल्के में बिल्कुल नहीं लेना है, मेहनत आपको काफी करनी पड़ेगी। चालीसवां प्रश्न है अंगाली मठ कहाँ स्थित है? तो टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है दोस्तों, क्या अंगाली मठ। इकतालीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारत में किस पठार का निर्माण ज्वालामुखी विस्फोट से हुआ है? तो ढक्कन का पठार दोस्तों, क्या ढक्कन का या दक्कन का पठार का निर्माण क्या हुआ है? ज्वालामुखी विस्फोट से हुआ है, जरूर आपको याद रखना है दोस्तों। और यह एक भारत का विशालतम पठार के रूप में जाना जाता है, जिसकी आकृति क्या है दोस्तों? त्रिभुजाकार है। क्या त्रिभुजाकार आकृति क्या है? क्या हमारा दक्कन का पठार, और ज्वालामुखी विस्फोट से इसका निर्माण हुआ है, इसी कारण इसे विशाल प्रायद्वीपीय पठार भी कहते हैं, विशाल प्रायद्वीप पठार भी इसे कहा जाता है। अगला हमारा प्रश्न है बयालीसवां कि चित्रकार मौलाराम का पारिवारिक पेशा क्या था? ठीक है, अब आपको बताइए मौलाराम कौन थे? मौलाराम एक चित्रकार थे, इसी के साथ साथ एक लेखक भी थे, ठीक है। लेकिन इनका पारिवारिक पेशा क्या था दोस्तों? तो सभी को लगता था कि यार मौलाराम क्या है, चित्रकार है, तो इनका पारिवारिक पेशा भी चित्रकारी का होगा। नहीं दोस्तों, मौलाराम का चित्रकारी का जो पारिवारिक पेशा था वह चित्रकारी का ना होकर किसका था? सुनार का था। तो मौलाराम का पारिवारिक पेशा क्या था? सुनार का, ठीक है। लेकिन मौलाराम कौन थे? चित्रकार थे। मौलाराम के पिताजी कौन थे? मंगत राम, वो भी क्या थे? चित्रकार ही थे, ठीक है।
और मौलाराम के बारे में मैं वीडियो बना चुका हूँ, वहां भी देख सकते हैं। तैंतालीसवां प्रश्न है कि उत्तराखंड में नमामि गंगे योजना का शुभारंभ कब और कहाँ किया गया था? तो उत्तरा उत्तराखंड में नमामि गंगे योजना का शुभारंभ दोस्तों सात जुलाई 2016 को हरिद्वार में शुरू किया गया था। कहाँ? हरिद्वार से। कब? सात जुलाई 2016 से। ऑप्शन नंबर बी टाइट हो जाएगा। चौवालीसवां प्रश्न है कि राज्य भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ठीक है, तो भारत में दोस्तों राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, और यह प्रश्न भी काफी बार प्रीवियसली पूछा जा चुका है कि राज्य राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है। अगला प्रश्न है पैंतालीसवां कि मानव विकास सूचकांक एच डी I किसने विकसित किया था? तो मानव विकास सूचकांक दोस्तों एच डी I ये यूएनडीपी के द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है, यूएनडीपी के द्वारा। अगला प्रश्न छियालीसवां कि रात अब भी मौजूद है, यह किसके द्वारा लिखी गई थी दोस्तों पुस्तक? तो रात अब भी मौजूद है पुस्तक लीलाधर जगूड़ी जी के द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा? लीलाधर जगूड़ी जी के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सैंतालीसवां कि दस नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी को मंगलवार था, तो 11 नवंबर पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी को कौन सा दिन था? ठीक है, तो आपसे सीधे 400 साल पहले का पूछ लिया है, पंद्रह सौ इक्यासी को कौन सा दिन था? तो ये था दोस्तों बुधवार। ठीक है, आप कैसे दोस्तों देखिए दस नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी को क्या है, मंगलवार है। आपको बताइए अगर आप एक साल पीछे जाते हैं तो एक दिन पीछे जाते हैं, ठीक है, मतलब अगर आप एक साल पीछे जाते हैं तो एक दिन पीछे जाते हैं, सौ साल पीछे जाते हैं तब भी आप एक दिन पीछे जाते हैं। अगर लीप ईयर होगा तो आप दो दिन पीछे जाते हैं, ठीक है। तो एक शॉर्टकट मेथड है, ये आप अगर डिटेल में करना चाहते हैं वैसे भी कर सकते हैं। जैसे कि देखिए उन्नीस सौ इक्यासी को क्या था दोस्तों, ये था मंगलवार, ठीक है, डेट आपकी सेम ही है लगभग लगभग। तो दस नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी को मंगलवार था, तो यही हम बात करें अठारह सौ इक्यासी को क्या हो जाएगा, तो एक दिन पहले चले जाइए आप, क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा मंगलवार था ना, हाँ ट्यूसडे था, तो मंडे हो जाएगा। वैसे ही सत्रह सौ इक्यासी में क्या हो जाएगा दोस्तों, मंडे ये आ जाएगा संडे, ठीक है। ऐसे ही सोलह सौ इक्यासी में क्या आ जाएगा, सोलह सौ इक्यासी में आ जाएगा सैटरडे, ठीक है। और पंद्रह सौ इक्यासी में क्या आ जाएगा, पंद्रह सौ इक्यासी में आ जाएगा दोस्तों फ्राइडे, ठीक है। अब फ्राइडे तो आएगा, अब आपसे पूछा है क्या ग्यारह नवंबर को, ठीक है, ग्यारह नवंबर पंद्रह सौ इक्यासी को कौन सा दिन होगा, तो एक दिन आपको ज़्यादा पढ़ना है, तो एक दिन अगर आप ज़्यादा पढ़ेंगे तो क्या क्या आ जाएगा दोस्तों, थर्सडे आ जाएगा, ठीक है। अब थर्सडे आंसर आ रहा है, अब आप थर्सडे में लगा देंगे, लेकिन थर्सडे क्यों नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि देखिए उन्नीस सौ अस्सी क्या है, लीप ईयर है, ठीक है, जो अस्सी वाला ईयर आएगा हमारा, सॉरी फिफ्टीन एट्टी आएगा, जो अस्सी वाला ईयर आएगा वो क्या है, एक लीप ईयर है, ठीक है। तो वहां पर आप दो पीछे जाएंगे तो इस कारण आपका क्या हो जाएगा, बुधवार हो जाएगा। वैसे आप डिटेल में ये क्वेश्चन कर सकते हैं, ये एक शॉर्ट ट्रिक होती है कि सौ साल पीछे आता है तो एक साल पीछे आता है, इस टाइप से आप इसे कर सकते हैं, तो बुधवार ही उसका आंसर होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है अड़तालीसवां कि अरुण जखमोला किस खेल से संबंधित है, तो ये वॉलीबॉल के खेल से संबंधित है, कौन, अरुण जखमोला जी। अगला प्रश्न है उनचासवां कि बंबई में सोशल सर्विस लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो बंबई में दोस्तों सोशल सर्विस लीग की स्थापना एम एन जोशी जी के द्वारा की गई थी। एन एम जोशी, नारायण मल्हार जोशी इनका पूरा नाम था, और आई थिंक उन्नीस सौ ग्यारह में, उन्नीस सौ ग्यारह में इन्होंने बम्बई में सोशल सर्विस लीग की स्थापना करी थी। पचासवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भू आबद्ध पत्तन कौन सा है, ठीक है। तो विशाखापट्टनम जो दोस्तों पोर्ट है या विशाखापट्टनम जो पोर्ट है यह आंध्र प्रदेश में स्थित है और यही क्या है, भू आबद्ध पत्तन है इसमें से, ठीक है। कौन सा? विशाखापट्टनम, ठीक है। और यह गोदावरी नदी के मुहाने पर स्थित है, विशाखापट्टनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश में, और इसे वाईजाम नाम से भी जाना जाता है। क्या? वाईजाम नाम से। इक्यावनवां प्रश्न है कि उत्तराखंड हिल स्टेट काउंसिल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो आयोग के द्वारा प्रथम आंसर की में इसका आंसर दिया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर, लेकिन उसके बाद यह क्वेश्चन डिलीट कर दिया गया था। तो हिल स्टेशन स्टेट काउंसिल की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर दी गई थी, लेकिन बाद में क्वेश्चन डिलीट हो गया था। बावनवां प्रश्न है कि निम्न वक्तव्य में किस आंदोलन का वर्णन किया गया है? उन्होंने यह काम किया जो तिलक भी नहीं कर सके थे। उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन को क्रांतिकारी आंदोलन के रूप में परिवर्तित कर दिया। यह कहा किसने दोस्तों? कूपलैंड ने कहा है। और कौन से आंदोलन के संबंध में कहा है? तो ये कहा है दोस्तों असहयोग आंदोलन के संबंध में। कूपलैंड ने कहा है महात्मा गांधी जी के बारे में कि उन्होंने वह काम किया जो तिलक भी नहीं कर सके थे। उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन की क्रांतिकारी आंदोलन के रूप में परिवर्तित कर दिया। अब बात आती है असहयोग आंदोलन कब हुआ था स्टार्ट दोस्तों? तो अप्रोक्सीमेटली दिसंबर 1920 के आसपास में असहयोग आंदोलन स्टार्ट किया था किसने? महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। और गांधी जी के नेतृत्व में चलाया गया प्रथम जन आंदोलन के रूप में भी असहयोग आंदोलन को ही जाना जाता है, ठीक है। तो ये प्रश्न भी आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। तिरपनवां प्रश्न है दोस्तों कि गंगोत्री का गंगा माता मंदिर किसने बनवाया था? तो सभी को बताया दोस्तों गंगोत्री में स्थित गंगा माता मंदिर अमर सिंह थापा जी के द्वारा बनाया गया। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला चौवनवां प्रश्न है कि बजट दो हजार अठारह उन्नीस ईस्वी में किसकी खेती को हरित स्वर्ण कहा गया है? तो बांस की खेती को क्या कहा गया? हरित स्वर्ण कहा गया है। पचपनवां प्रश्न है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना की घोषणा कब की गई दोस्तों? तो एक जून 2002 ईस्वी को वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना की घोषणा की गई और यह प्रश्न काफी बार एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। अब हमारा छप्पनवां प्रश्न है दोस्तों कि एक फल विक्रेता के पास कुछ सेब है, वह फोर्टी परसेंट सेब बेचने के पश्चात उसके पास 420 सेब बचते हैं, ठीक है। सपोज उसके बाद एक्स सेब है, ठीक है, वह बेच कितने रहा है फोर्टी परसेंट, तो x into forty upon hundred हो जाएगा। तो उसके बाद फिर कितना बच रहा है दोस्तों, फोर ट्वेंटी बच रहा है, ठीक है। अगर आप, आप इसे आप सॉल्व करेंगे पूरा तो आपका आंसर आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली सात सौ। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आपका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे जीरो से जीरो गया, टू टू जा फोर और फाइव, ठीक है, तो ये फाइव यहाँ जाएगा, five x minus two x हो जाएगा थ्री एक्स, तो थ्री एक्स बराबर हो जाएगा फोर ट्वेंटी इंटू फाइव, ठीक है। तो यहाँ से आप इसे डिवाइड करेंगे तो आपका अप्रोक्सीमेटली सात सौ आ जाएगा, ठीक है। थ्री वन जा थ्री और one two three four one forty, one forty into five आ जाएगा क्या सेवन हंड्रेड, चौदह पंचे सत्तर, ठीक है। तो सात सौ आपका इसका राइट आंसर आ जाएगा। ऐसे ही आप करिएगा। सतावनवा प्रश्न है हमारा कि मेमोयर ऑफ देहरादून पुस्तक के लेखक कौन है? तो जी आर सी विलियम्स दोस्तों मेमोयर ऑफ देहरादून पुस्तक के लेखक, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अठावनवा क्वेश्चन, अठावनवा क्वेश्चन बता रहा है दोस्तों आपको, गाँव ए के उत्तर में गाँव बी है, ठीक है। यहाँ पे गाँव ए है सपोज that, इसके उत्तर में क्या है, यहाँ पे गाँव बी है, गाँव बी के पूर्व में गाँव सी है। तो गाँव बी के पूर्व में, पूर्व ये हुआ दोस्तों, यहाँ पे क्या है गाँव सी है। गाँव ए के बाईं ओर गाँव डी स्थित है, ये गाँव ए है दोस्तों, इसके बाईं ओर क्या है गाँव डी स्थित है। तो गाँव डी की किस दिशा में सी स्थित है? तो पूछा गया कि डी की किस दिशा में सी स्थित है, को किस दिशा में स्थित है दोस्तों, देखिए जल्दी किस दिशा में स्थित है, यानी कि ये हो गया उत्तर, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है, उत्तर ये हो गया, उत्तर ऊपर हो गया, उत्तर पूर्व दिशा में स्थित है ना, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इजी क्वेश्चन था। अगला उनसठवां क्वेश्चन है कि जौनसार का हनौल मंदिर किस वास्तुशैली में बनाया गया है? तो हूण वास्तुशैली में दोस्तों जौनसार का हनौल मंदिर बनाया गया है। कौन सी वास्तुशैली में? हूण वास्तुशैली में, ठीक है। और शायद ये क्वेश्चन भी आयोग ने चेंज कर दिया था या डिलीट कर दिया था, ठीक है। अगला प्रश्न है, शीतकाल में श्री बद्रीनाथ की सांकेतिक मुद्रा सांकेतिक मुद्रा सांकेतिक रूप से किस स्थान पर स्थानांतरित होती है? यानी कि शीतकाल में भगवान बद्रीनाथ की पूजा कौन से स्थान पर की जाती है, यह पूछा जा रहा है डायरेक्टली। तो नरसिंह मंदिर जोशीमठ में, नरसिंह मंदिर जोशीमठ में शीतकाल में श्री बद्रीनाथ की सांकेतिक रूप से जो मूर्ति है वह स्थानांतरित की जाती है। अगला प्रश्न पूछा गया दोस्तों इकसठवां कि निम्नलिखित में से अंकों का कौन सा समुच्चय इस समुच्चय जैसा है? तो अड़तालीस चौबीस बारह, देखिए अड़तालीस सॉरी अड़तालीस चौबीस बारह, ठीक है। अगर आप इसे सॉल्व करते हैं तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, थ्री एट जा और एट सिक्स जा, यानी कि थ्री एट जा सिक्स एट जा, तो, तो सिक्स थ्री टू का आपका सॉरी एट फोर टू का रेशियो आएगा, ठीक है, एट फोर टू का, ठीक है। ऐसे ही आपसे पूछा गया है कि इसमें से कौन सा सुमेलित है, ठीक है। तो आई थिंक इसका आंसर ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका बी होगा, ठीक है। इकसठ का ऑप्शन नंबर बी आएगा। देखिए कैसे टेन ट्वेंटी और फोर्टी, ठीक है। तो टू फाइव जा टेन होता है, ठीक है, फोर फाइव जा ट्वेंटी होता है, ठीक है। ऐसे ही एट फाइव जा फोर्टी होता है, ठीक है। एट फोर टू का रेशियो आ रहा है यहाँ पे भी, और यहाँ पे भी आपका एट फोर रेशियो का आएगा क्या, एट सिक्स जा फोर्टी एट, ठीक है, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है। तो इस टाइप से आप इसको रिलेट करके सॉल्व कर सकते हैं। अगला प्रश्न है बासठवां कि भारतीय सैन्य अकादमी I M A की स्थापना कब हुई थी? तो एक अक्टूबर 1932 को दोस्तों I M A की स्थापना हुई थी। तिरसठवां प्रश्न है, एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान की शुरुआत कब हुई थी? तो अक्टूबर 2015 में दोस्तों एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान की शुरुआत हुई थी। अगला चौसठवां प्रश्न है कि उत्तराखंड की भोटिया जनजाति किस मानव प्रजाति से संबंधित है? तो मंगोलायड या मंगोलियन मानव जाति से संबंधित मानी जाती है क्या भोटिया जनजाति, क्योंकि भोटिया जनजाति को दोस्तों भारतीय और जो मंगोलियन है उनका मिक्सअप माना जाता है, ठीक है। इसी कारण इसे मंगोलायड प्रजाति से संबंधित माना जाता है। अगला प्रश्न है पैंसठवां कि न्यायिक पुनरावलोकन की संबंध शक्ति किससे संबंधित है, ठीक है। अगर हम बात करें न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति दोस्तों, तो संविधान के विरुद्ध होने पर संसद के कानून को असंवैधानिक घोषित करने से संबंधित है क्या, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति, ठीक है। अब बात आती है कि न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति के बारे में कौन से आर्टिकल में बताया गया है, तो आर्टिकल थर्टीन, आर्टिकल थर्टी टू और आर्टिकल टू टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो ये तीन आर्टिकल दोस्तों सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करते हैं। तो ये भी आर्टिकल भी पूछे जा सकते हैं, थर्टीन, थर्टी टू और टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, जो कि संविधान के विरुद्ध होने पर संसद के कानून को असंवैधानिक घोषित करने का राइट रखते हैं। अगला छियासठवां प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं के कमिश्नर कौन थे? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं कमिश्नर थे दोस्तों कौन? रैमजे, हेनरी रैमजे जी, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया सड़सठवां कि एक्स के स्थान पर क्या संख्या आएगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको सॉल्व आउट करना है कि एक्स के स्थान पर क्या संख्या आएगी, ठीक है। तो ये आएगी दोस्तों आपकी आपको ये ऐड करना है, ठीक है ठीक है, देखिए सेवन और थ्री ऐड करके क्या आएगा, टेन आएगा। ऐसे ही आप सेंटर वाले को ऐड करेंगे तो सेवन और थ्री ऐड करके भी टेन आ जाएगा, ठीक है। ऐसे फर्स्ट और लास्ट वाले को ऐड करना है, टू और सिक्स को ऐड करके कितना आता है, एट आता है। ऐसे सेंटर वाले को ऐड करेंगे तो आप four two six two eight आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसे लास्ट वाले में यहाँ पर दोस्तों आपको वन दिया गया है, अगर आप सेंटर वाला ऐड करेंगे तो सेवन थ्री जीरो क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा। तो यहाँ पर एक्स की जगह पे क्या आएगा दोस्तों, आपको बताना है यहाँ पे एक्स में क्या आएगा कि ये दोनों जोड़ के बीच वाले के बराबर हो रहे हैं ना, बीच में क्या आ रहा है, टेन आ रहा है, तो यहाँ पर क्या आएगा, नाइन आएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, नाइन हो जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न है अड़सठवां कि श्री बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण हुआ है किस शैली में हुआ है, तो मुगल शैली में। आंसर दिया था यूके ट्रिपल एस ने, लेकिन रिवाइज आंसर की मैं इस क्वेश्चन को उसने कर दिया था डिलीट, ठीक है। बद्रीनाथ मंदिर कहाँ स्थित है, चमोली में स्थित है। इसका निर्माण मुगल शैली में हुआ है, कहीं कहीं आपको शंकुधारी शैली में मिलेगा, कहीं कहीं आपको कत्यूरी शैली भी मिलेगा। इसी कारण यह प्रश्न यूके ट्रिपल एस के द्वारा डिलीट कर दिया गया है। उनसत्तरवां प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ की बैलाडीला खान प्रसिद्ध है किसके लिए दोस्तों, लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है क्या, छत्तीसगढ़ की बैलाडीला खान। सत्तरवां प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा गया प्रश्न कि मौलाराम की कलाकृतियों को प्रकाश में कौन लाया था, तो मुकुंदी लाल जी दोस्तों मौलाराम की कलाकृति को प्रकाश में लाए थे, ठीक है। इन्होंने पुस्तकें भी लिखी थी, सम नोट्स ऑन मौलाराम, ये पुस्तक भी इनके द्वारा ही लिखी गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा इकहत्तरवां कि पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित हुआ था, जिसे हम पिट का इंडिया एक्ट कहते हैं, तो ये सत्रह सौ चौरासी में दोस्तों। जब हमारा सत्रह सौ तिरासी, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट आया था तो उसी के कुछ उसमें जो ड्रॉबैक्स थे हमारे उनको दूर करने के लिए सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट लाया गया था ब्रिटिशों के द्वारा। अगला प्रश्न बहत्तरवां है कि सोमचंद के आगमन के समय कुमाऊं में निम्न में से किस नरेश का आधिपत्य था, तो सोमचंद के आगमन के समय कुमाऊं में दोस्तों ब्रह्मदेव, ब्रह्मदेव का आधिपत्य था, ठीक है। ब्रह्मदेव की पुत्री थी चंपावती, ठीक है। तो ब्रह्मदेव का क्या था यहाँ पे आधिपत्य था, ठीक है। और ब्रह्मदेव की पुत्री से शादी करी थी किसने, सोमचंद ने, और इसके बाद चंद्र राजवंश की नींव रखी थी चंपावत में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सामान्य जो प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या संख्या आएगी दोस्तों, ये क्वेश्चन क्वेश्चन गलत था तो आयोग के द्वारा ये क्वेश्चन डिलीट भी कर दिया गया था, ठीक है। तो गलत था ये क्वेश्चन, वैसे आप सॉल्व भी करेंगे तो आएगा नहीं आपका इसका आंसर। अगला प्रश्न है चौहत्तरवां कि उत्तराखंड पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ था, तो चार अप्रैल दो हजार सोलह ईस्वी को दोस्तों उत्तराखंड पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ था। और यह प्रश्न आपको डायरेक्टली नोट करना है, इंपॉर्टेंट है। पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ था, तो चार अप्रैल 2016 को। अगला प्रश्न है दोस्तों, रीजनिंग का क्वेश्चन है, आपको इसे सॉल्व आउट करना है कि कैसे आएगा, ठीक है। अब देखिए आप nine into three twenty seven, twenty seven क्या आ रहा है, सेंटर में आ रहा है, ठीक है। और नाइन में से आप क्वेश्चन देखिए, देखिए nine into three twenty seven centre में आ रहा है, सही हो गया। Eight into two sixteen centre में आ रहा है, बिल्कुल सही हो गया। टेन इंटू फाइव तो फिफ्टी भी क्या आएगा दोस्तों, सेंटर में आएगा, ठीक है। तो सेंटर में फिफ्टी कहाँ पे आ रहा है, ओनली ऑप्शन नंबर ए में आ रहा है, देखिए यहाँ पे फाइव आएगा, यहाँ पे टू आएगा, ठीक है। तो सेंटर में ओनली आ रहा है फिफ्टी, तो आप सीधे ऑप्शन नंबर ए टिक मार सकते हैं। अगला प्रश्न है छिहत्तरवां कि गोरखा शासन के समय शुभ अवसरों व शादी के समय लिया जाने वाला कर का नाम क्या था, तो गोरखा शासन के समय शुभ अवसरों व शादी के समय पर लिए जाने वाले कर का नाम क्या था, टीका भेंट था। क्या, टीका भेंट। अगला सत्तरवां प्रश्न है दोस्तों कि टॉमकैट क्या है, ठीक है। तो टॉमकैट दोस्तों एक वेब सर्वर है। और वीडियो के लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा दोस्तों कि ये पेपर की मेरिट कितनी गई थी, इसमें पोस्टें कितनी थी। काफी कम पोस्टें होने के बाद भी इसकी मेरिट भी दोस्तों काफी कम गई थी, क्योंकि ये पेपर काफी अच्छे स्टैंडर्ड का था। तो टॉमकैट क्या है, वेब सर्वर है। अठहत्तरवां प्रश्न है कि उत्तराखंड या उत्तरांचल जल संस्थान की स्थापना कब हुई थी, तो वर्ष दो हजार दो में दोस्तों उत्तरांचल जल संस्थान की स्थापना हुई थी।
अब आप इस पेपर को देख के एक एक्सेप्टेशन ये लगा सकते हैं दोस्तों कि आपसे फैक्चुअली क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं, यानी कि सीधे आपसे सन पूछा गया, आयोग आपको सनु में घुमाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। और हर पेपर में आयोग का अलग अलग थोड़ा बहुत ये जो पैटर्न है ना ये मिलता हुआ नजर आएगा आपको, ठीक है। तो जल संस्थान की स्थापना वर्ष 2002 में। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मिराई तोवा है, मिराई तोवा क्या है दोस्तों? तो एक करंट अफेयर का क्वेश्चन था। तो टोक्यो ओलंपिक 2020 ईस्वी के लिए शुभंकर का नाम क्या था दोस्तों? मिराई तोवा था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अस्सी अस्सीवां प्रश्न दोस्तों कि कत्यूरी प्रशासन में तहसील स्तर की प्रशासनिक इकाई को क्या कहा जाता है? तो कर्मांत कहा जाता है कत्यूरी प्रशासन में तहसील स्तर की प्रशासनिक इकाई को, ठीक है। और दोस्तों वीडियो शेयर जरूर करते हैं अपने सभी दोस्तों के साथ में, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों, क्योंकि हम आने वाले समय में आप लोगों को कंटिन्यू वीडियो देंगे कनिष्ठ सहायक के लिए, और जो प्रीवियसली इसके पेपर हुए हैं वो भी मैं आप लोगों के लिए जल्द ही लाऊंगा, ठीक है। तो तब तक आप इसके बेस पर अपनी तैयारी का जायजा ले सकते हैं और एक अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं सिलेबस के आधार पर कि कैसे आपको पढ़ना है और क्या आपको पढ़ना है। इक्यासीवां प्रश्न है कि आईने अकबरी में भूमि को कितने भागों में बांटा गया था? तो आईने अकबरी में भूमि को चार भागों में बांटा गया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बयासीवां प्रश्न है कि गौरा देवी को वृक्ष मित्र पुरस्कार कब प्राप्त हुआ था? तो 1986 यानी कि उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में गौरा देवी को वृक्ष मित्र पुरस्कार प्राप्त हुआ था, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है तिरासीवां दोस्तों कि गुरु शिखर सबसे ऊंची चोटी है कौन से पर्वत की दोस्तों? तो अरावली पर्वत श्रेणी जो कि पड़ती है कहाँ पे? राजस्थान में, ठीक है। तो अरावली पर्वत श्रेणी राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी है कौन सी? गुरु शिखर। अगला प्रश्न है चौरासीवां कि उत्तर प्रदेश सरकार ने पर्वतीय विकास विभाग की स्थापना कब करी थी? तो 1967 में यूपी सरकार ने दोस्तों पर्वतीय विकास विभाग की स्थापना करी थी। कब? 1967। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 85वां कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ था दोस्तों क्या अब 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को। तो आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको सन पूछ रहा है दोस्तों, कंटिन्यू सन पूछ रहा है आपसे कि आप कंफ्यूज हो, गलत करें। आयोग यही चाहता है, पेपर में यही चाहता है कि अगर आप लोग रिवीजन करके नहीं गए, अच्छे से पढ़ के नहीं गए तो आप क्वेश्चन गलत कर दें और उससे आपका सिलेक्शन रुक सकता है। तो इसलिए आपको सभी फैक्चुअली चीजें ज़्यादा अच्छी तरीके से देख के जानी है, ठीक है। अगला प्रश्न है एटी सिक्सवां कि कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो कृषि मूल्य आयोग की स्थापना की गई थी कब दोस्तों? 1965 ईस्वी में। कब? 1965 ईस्वी में। अगला 87वां क्वेश्चन है दोस्तों कि देहरादून का शिल्पी एवं चित्रकार जिन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था कौन थे? वह थे सुधीर रंजन खास्तगीर जी। देहरादून के शिल्पी एवं चित्रकार थे जिन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। कौन? सुधीर रंजन खास्तगीर जी। अगला क्वेश्चन है 88वां, यदि एल टी का कूट लेखन 240 है तो एम डी का क्या होगा? देखिए एल को अगर आप अल्फाबेटिकली बात करेंगे दोस्तों तो एल आता है जो टी, तो एल आता है 12 में और टी आता है 20 में, तो 20 इंटू ट्वेल्व करेंगे तो आ जाएगा 240, ठीक है। वहीं हम एम डी की बात करें तो ई जे के एल एम, तो एल आए, एम आएगा आपका 13 में और डी आपका आता है 4 में, ठीक है। तो 13 इंटू फोर क्या आ जाएगा? 52। तो ऑप्शन नंबर आपका बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला नवासीवां प्रश्न है कि जैलंग पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? तो उत्तरकाशी जनपद में स्थित है क्या जैलंग पर्वत शिखर, ठीक है। अब देखिए परीक्षा वाणी की बुक में इसे चमोली में दिया गया, तो आप इसे सही कर लीजिएगा, इसका राइट आंसर है क्या? उत्तरकाशी। अगला प्रश्न है नब्बेवां कि एक स्टेप फॉन्ट को बढ़ाने हेतु शॉर्टकट की कौन सी होती है? तो कंट्रोल प्लस स्लैश, ठीक है, इस टाइप का जो चिन्ह है ऑप्शन नंबर सी, तो ये क्या हुआ? स्टेप फॉन्ट को बढ़ाने हेतु शॉर्ट की है, ठीक है। अगला इक्यानवे प्रश्न है दोस्तों, वही क्वेश्चन जो पहले पूछा गया था कि खलंगा देहरादून के आंगल गोरखा युद्ध में ब्रिटिश सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो 1814 में खलंगा का युद्ध हुआ था दोस्तों, ठीक है, नवंबर में 25 से 30 के बीच में। तो इसमें ब्रिटिश सेना का नेतृत्व किसने किया था? मेजर जनरल जिलेप्सी ने किया था, ठीक है, जिलेप्सी या गिलेप्सी इनको कहा जाता है। और गोरखा सेना का किया था बलभद्र थापा ने। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला हमारा बयानवे प्रश्न है कि कीर्ति ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो कीर्ति ग्लेशियर या कीर्ति बमक ग्लेशियर यह उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। तिरानवे प्रश्न है कि ब्लू हार्ट अभियान किससे संबंधित है? तो मानव तस्करी के विरुद्ध जागरूकता से संबंधित है क्या? ब्लू हार्ट अभियान किसमें? मानव मानव हार्ट ब्लू हार्ट अभियान मानव तस्करी के विरुद्ध जागरूकता से संबंधित है। चौरानवे प्रश्न है कि बालेश्वर मंदिर तथा बावड़ी कुमाऊं के उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में कहाँ स्थित है? तो बालेश्वर मंदिर तथा बावड़ी क्षेत्र उत्तराखंड में कुमाऊं क्षेत्र में चंपावत में स्थित है। कहाँ पे? चंपावत में। ऑप्शन नंबर सी सही है। बालेश्वर मंदिर आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, बाली के द्वारा बनाया गया है मंदिर, ऐसा कहा जाता है बालेश्वर मंदिर। पिचानवे कि सनत के द्वारा भूमि बंदोबस्त देना किसने प्रारंभ किया था? तो सनत के द्वारा भूमि देना यह हर्षवर्धन के द्वारा प्रारंभ किया गया था। किसके द्वारा? हर्षवर्धन के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है छियानवे कि ह्वेनसांग द्वारा अपनी यात्रा पथ में वर्णित गोविसाण का वर्तमान नाम क्या है दोस्तों? वो है काशीपुर। काशीपुर क्या है? गोविसाण का वर्तमान नाम है। सतानवे प्रश्न है कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है दोस्तों? तो एन एच सेवन भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, लेकिन प्रेजेंट टाइम में न्यू राजमार्ग के अनुसार दोस्तों एन एच फोर्टी फोर ये क्या है? नया राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है। दोनों आप नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन में आपको एक ही दिया जाएगा। अगला अठानवें प्रश्न है कि कुमाऊं पर गोरखा आक्रमण के समय नेपाल नरेश कौन थे? तो कुमाऊं में गोरखाओं ने आक्रमण किया था सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में, हॉलबाग का युद्ध हुआ था दोस्तों, महेंद्र चंद को हराया था गोरखाओं के द्वारा, ठीक है। तो इस टाइम पे नेपाल नरेश कौन था? वो था रण बहादुर शाह। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और गोरखाओं के ऊपर भी मैं डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ। अगला निन्यानवे प्रश्न है दोस्तों कि गांधी जी की दांडी यात्रा साबरमती से किस तिथि को प्रारंभ हुई थी और किस तिथि को दांडी पहुंची थी? तो साबरमती से गांधी जी की दांडी यात्रा बारह मार्च उन्नीस सौ तीस ईस्वी को प्रारंभ हुई थी और पांच अप्रैल उन्नीस सौ तीस ईस्वी को पहुंच गई थी। कहां पे? कहां पहुंच गई थी? ये पहुंच गई थी, ठीक है, दांडी पहुंच गई थी, ठीक है। तो साबरमती से कब प्रारंभ हुई? तो 12 मार्च उन्नीस सौ तीस को हुई और दांडी कब पहुंची? 5 अप्रैल उन्नीस सौ तीस को पहुंच गई थी। और हंड्रेडवां क्वेश्चन है दोस्तों लास्ट इस वीडियो का कि a linguistic study of Jaunsari किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो उमादत्त शर्मा सतीश जी की रचना है क्या? A linguistic study of Jaunsari. तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब बताइए दोस्तों आप लोगों को ये पेपर कैसा लगा? ईजी लगा, हार्ड लगा, मॉडरेट लगा? आप में से कई सारे लोगों ने ये पेपर पहले दिया हुआ होगा जो पहले से तैयारी कर रहे हैं, और कुछ जो नए अभी छात्र हैं या जो नए अभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी नए कर लड़के कर रहे हैं उनको ये पेपर काफ़ी हार्ड लग रहा होगा मेरे ख्याल से। तो दोस्तों आपको ऐसे पेपर से देख के डिमोटिवेट नहीं होना है, इन्हीं पेपर से आपको एक एनर्जेटिक पावर लानी है अपने अंदर कि आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि ग्रुप सी जरूर है दोस्तों, लेवल दो हज़ार की जॉब जरूर है, ग्रेड पे दो हज़ार का जरूर है, लेकिन आपको अगर जॉब चाहिए तो आपको पढ़ना पड़ेगा और काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ना पड़ेगा। आपके समय में दोस्तों, आज के समय में ग्रुप डी और नॉर्मल वैकेंसीज ग्रुप सी हो गया, ग्रुप डी हो गया, सब में लगभग लगभग पेपर का सिलेबस सेम रहता है। तो अप्रोक्सीमेटली दोस्तों चार सौ इकतीस पद हैं इसमें कनिष्ठ सहायक और डाटा एंट्री ऑपरेटर के, इक्यासी पद हैं संग्रह सह कंप्यूटर डाटा एंट्री ऑपरेटर के, संग्रहकर्ता के या Tax Collector के एक सौ उनचास पद हैं। इसके साथ साथ कुछ अन्य पद भी हैं, सात सौ छियालीस पद हैं टोटल। तो आपको उसके रिगार्डिंगली तैयारी करते हुए चलनी है, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा मेरिट के बारे में बता देता हूँ कि मेरिट कितनी गई थी। तो अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों मैंने इसकी अभी मेरिट देखी, ठीक है। तो जो कनिष्ठ सहायक में मेरिट गई थी इस पेपर में तो काफ़ी कम सीटें थी, अप्रॉक्सीमेटली काफ़ी कम सीटें थी इसमें दोस्तों। लेकिन जो टाइपिंग के लिए क्वालिफाई हुए थे वो सिक्सटी थ्री, जनरल की सिक्सटी थ्री पॉइंट कुछ मेरिट गई हुई थी दोस्तों। ओबीसी की इससे थोड़ा कम गई थी और एस सी एस टी तो फिर आपको बताया काफ़ी कम गई थी, लड़कियों की तो फोर्टी एट फोर्टी सेवन तक भी इसमें कट ऑफ गई थी। अगर इसी में दोस्तों कुछ वैयक्तिक सहायक की पोस्ट थी उसमें तो जनरल मेल्स की भी फिफ्टी एट के आसपास उसमें कट ऑफ गई थी। तो आप सोच सकते हैं कि ये पेपर काफ़ी अच्छे लेवल का था। और दोस्तों अगर आपको सिलेक्शन लेना है उत्तराखंड में तो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको मिनिमम सेवेंटी प्लस तो लाना पड़ेगा। सेवेंटी प्लस की आपकी तैयारी होनी चाहिए दोस्तों। सेवेंटी प्लस आपको किसी ना किसी हाल में अगर आपको सिलेक्शन लेना है, टाइपिंग के लिए क्वालिफाई होना है तो लाना ही पड़ेगा दोस्तों। सेवेंटी प्लस के नीचे काफ़ी कम चांसेज हो जाते हैं सिलेक्शन लेने के। फिलहाल तो पोस्टें अच्छी हैं दोस्तों, लेकिन अभी से हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन आपको तैयारी करनी है, अच्छी तैयारी करनी है तो आपको सोच के चलना है कि आपको 75 प्लस या 80 प्लस स्कोर करना है। भले ही दोस्तों टॉपर 75 और 80 के बीच में रहते हैं आज के टाइम पे उत्तराखंड में, क्योंकि आयोग यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा प्रेजेंट टाइम पे काफ़ी हार्ड पेपर्स बनाए जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों फिर भी आपको कोशिश करनी है कि आपको अच्छे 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 मार्क्स गेन करने हैं और सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करनी है, जो भी सिलेबस दिया गया उसको अच्छे तरीके से पढ़ना है। और इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आप हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो कंप्लीट ऑनलाइन कोर्स है छः से सात महीने का और थर्टी प्रैक्टिस सेट आपको दिए जाएंगे, टू थाउजेंड ऑनलाइन इंपॉर्टेंट प्रश्नोत्तरी आपको दी जाएगी, पाँच से छः महीने का कोर्स रहेगा। और आपका कॉन्टैक्ट अगर आप करना चाहते हैं तो seven four one seven five four zero six one six number पर व्हाट्सएप पे कर सकते हैं। इसी के साथ साथ nine four double one five zero five zero eight zero number पर भी आप हमसे व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। और पच्चीस सौ रुपये फीस है दोस्तों, कोई ज़्यादा नहीं है, चार सौ रुपये पर मंथ आप मान सकते हैं। इसी के साथ साथ प्रैक्टिस सेट अलग से है, टू थाउजेंड ऑनलाइन इंपॉर्टेंट प्रश्नोत्तरी अलग से है और काफ़ी डिटेल्स में आपको यहाँ पर उत्तराखंड पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आती है दोस्तों लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।